नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपना Set Theory. Set Theory का लेक्चर नंबर 2 है। लेक्चर 1 में हमने क्या पढ़ा, एक मिनट के अंदर रिवाइज कर लेते हैं, बस देख लेते हैं क्या क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था, Set Theory का कॉन्सेप्ट किसने दिया था और सेट होता क्या है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा जितने भी हमारे सेट को रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं वो कौन कौन से तरीके होते हैं। रोस्टर फॉर्म होता है जिसे हम टेबुलर फॉर्म भी बोलते हैं, सेट बिल्डर और प्रॉपर्टी फॉर्म और विजुअल रिप्रेजेंटेशन फॉर्म। तो यानी कि हमने रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट भी पढ़ लिया, सेट की डेफिनेशन भी पढ़ ली। इसके बाद हमने देखा यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स होते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस चैप्टर में। सिंबल्स का जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और ये आपके सामने स्क्रीन पर है, ये सारे सिंबल्स हम लोग पढ़ चुके हैं। इसके बाद हमने पढ़ा था टाइप्स ऑफ सेट, इसी को आगे आज हम कंटिन्यू करेंगे। इसमें कई तरह के सेट्स होते हैं, equal set, equivalent sets, subset, superset, proper subset, improper subset, proper superset, disjoint sets, बहुत सारे सेट्स होते हैं। ये सारे के सारे अभी हम आगे अपना कंटिन्यू करेंगे इस सेशन को। कार्डिनल नंबर्स हम लोगों ने पढ़ लिया था, टाइप्स ऑफ सेट हो गया, कार्डिनल नंबर पढ़ लिया। इसके बाद देखिए इनफाइनाइट सेट्स होते हैं जो हमारे स्टैंडर्ड होते हैं, ये भी हमने पढ़ लिया था कौन कौन से स्टैंडर्ड इनफाइनाइट सेट्स होते हैं। हम पढ़ रहे थे यहाँ पर, तो यहाँ तक हमारा सेशन हो गया था। इसके आगे हमें कंटिन्यू करना था, जो कि इक्वल सेट्स हम लोग पढ़ चुके थे, इक्विवेलेंट सेट्स पढ़ चुके थे। अगर आपको नहीं पता है, नहीं जानते हैं तो आप पिछला वीडियो देख लीजिए, वहाँ पर आपको ये सारा कुछ डिटेल में मिल जाएगा। नल सेट या एम्प्टी सेट हम लोग पढ़ चुके हैं, सिंगलटन सेट पढ़ चुके हैं, यूनिवर्सल सेट पढ़ चुके हैं। अब बात करते हैं सबसेट और प्रॉपर सबसेट। ये ऑलरेडी मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, पर पूरा डिटेल में नहीं बताया था, बहुत शॉर्ट में बताया था। लेकिन वहाँ पर बताते समय मुझसे एक मिस्टेक हुआ था। एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था, क्या नाम था उनका, शायद I think Praveen नाम था उनका। तो उन्होंने मुझे बताया कि जो नल सेट होता है हमारा वो एक प्रॉपर सबसेट होता है। और मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था नल सेट प्रॉपर सबसेट नहीं होता है, तो वो गलत है। जो प्रवीण भाई ने आपने जो कमेंट किया वो सही एकदम, नल सेट जो होता है वो प्रॉपर सबसेट होता है। तो मैंने जो आपको वहाँ पर लास्ट टाइम पे फॉर्मूला लिखाया था वो लिखाया था proper subset is equal to 2 की पावर n minus 2। तो ये गलत फॉर्मूला है, यहाँ पर होगा 2 की पावर n minus 1। इसको ध्यान रखिएगा, यहाँ पर क्या होगा 2 की पावर n minus 1। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं हम लोग। अब स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, बिल्कुल एक एक चीज़ समझेंगे। सबसेट क्या होता है और आपका फॉर्मूला तो पहले मैंने आपको बता दिया प्रॉपर सबसेट का। अब समझते हैं एक एक चीज़, सबसेट क्या होता है। देखिए यहाँ पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, मोस्टली स्टूडेंट्स इन्हीं चार में, subset, proper subset, superset, proper superset. यहाँ पर एक और चीज़ होती है इम्प्रॉपर सबसेट, उसको भी पढ़ेंगे, ठीक है। <clears throat> देखिए सबसेट क्या होता है। सपोज एक सेट हमें दिया गया है A is equal to 1, 2। हमसे बोला गया इसके सबसेट निकालिए। तो इसके सबसेट मतलब कि क्या होगा, जो हमारा सेट है उसके अंदर जितने एलिमेंट्स हैं उस एलिमेंट से बनने वाले हर सेट को हम क्या बोलेंगे, सबसेट। इसके अंदर कितने एलिमेंट हैं, 2 एलिमेंट हैं, कौन कौन है, 1 और 2। और अगर एक बोला जाए तो एक हमारा ऐसा एलिमेंट है जिससे हम बना सकते हैं एम्प्टी सेट, मतलब कि जिसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं होता। तो अगर इसको हम देखें सबसेट में बनाएं तो कैसे बनाएंगे, एक तो हमारा होगा नल सेट जिसे बोलेंगे एम्प्टी सेट, दूसरा हमारा सिंगलटन सेट बनेगा जो खुद अपना खुद का एलिमेंट से बनने वाला जो सेट होगा वो होगा सिंगलटन सेट। ऐसे ही 2 से भी हमारा बन जाएगा, और उसके बाद लास्ट में हमारा जो बचता है वो 1 और 2 दोनों को मिला के बनेगा, जो कि क्या है, सेट खुद है ये, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको लास्ट टाइम पे बताया था कि जो सेट इटसेल्फ मतलब खुद का सेट और जो नल सेट होते हैं, इनको बोला था मैंने कि इनको जो है आप क्या बोल सकते हैं, प्रॉपर सबसेट नहीं बोल सकते, जो कि मैंने गलत बता दिया था। तो मैं आपको बता सकता हूं यहाँ पर जो नल सेट होता है इसे हम प्रॉपर सबसेट बोलते हैं, प्रॉपर सबसेट। बाकी जितने भी एलिमेंट होते हैं सारे प्रॉपर सबसेट होते हैं एक्सेप्ट सेट इटसेल्फ। अब बात करते हैं, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा इसको, कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए एक सेट दिया हुआ है हमें A is equal to 1, 2, ये सेट लिखा है। इसके अंदर हमारे कितने सबसेट बने, 4 सबसेट बने। मतलब अगर हम यहाँ पर एक एलिमेंट लेते हैं सपोज A, अगर हम इससे सबसेट बनाएं तो कितने बनेंगे, एक तो हमारा नल सेट बनेगा, ये तो सब में बनेगा ही बनेगा क्योंकि ये तो सबका ही पार्ट रहता है, इसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं है, ये बनेगा ही बनेगा। दूसरा अपना खुद का सेट, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट्स एक है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इनको हम क्या बोलते हैं, कार्डिनल नंबर्स। इन्हें रिप्रेजेंट किससे किया जाता है, एन से। नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, 1। तो यहाँ पर हमारे सबसेट कितने बन रहे हैं, 2 बन रहे हैं। ऊपर वाले में देखिए नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं 2, यानी कि n is equal to 2। तो यहाँ पर हमारे सबसेट कितने बन रहे हैं, 4। अगर हम यहाँ पर मान लीजिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं 1, 2 एंड 3, इससे अगर हम सबसेट बनाएं तो कितने बनेंगे, देखिए एक तो नल सेट बनेगा, दूसरा खुद का नंबर, खुद का एलिमेंट जितने भी हैं, ठीक है। इसके बाद 1 2 2 3 और 3 1, और तीनों को मिला दिया जाए तो बन जाएंगे 1 2 3। आप देखिए यहाँ पर कितने सबसेट बने। देखिए मैंने आपको क्या बताया, सबसेट कैसे बनाते हैं, जितने एलिमेंट्स हैं उनसे सबसे अलग अलग बनने वाले सेट उनको सबको हम बोलेंगे सबसेट। तो यहाँ पर कितने बन रहे हैं, 4 और 4 8, टोटल 8। तो अगर कार्डिनल नंबर किसी सेट का 3 है तो यहाँ पर कितने बन रहे हैं, 8। मतलब आपको एक चीज़ यहाँ पर क्लियर समझ में आ रही कि ये क्या है, ये है 2 की पावर 1, ये है 2 की पावर 2 और ये है 2 की पावर 3। इसका मतलब अगर किसी सेट में अगर किसी सेट में नंबर ऑफ एलिमेंट्स n होंगे तो वहाँ पर हमारे जो सबसेट बनेंगे वो कितने बनेंगे, 2 की पावर n। Clear बात समझ में आ गई? सबसेट एकदम क्लियर हो गया आपको। अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स n है तो वहाँ पर सबसेट कितने बनेंगे, 2 की पावर n। इसका मतलब अगर आपसे कोई पूछता है कि सबसेट निकालने का फॉर्मूला बताइए, सिंपल है, 2 की पावर n, where n क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। n है कार्डिनल नंबर, या हम बोल सकते हैं उस सेट के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं या मेंबर्स हैं या ऑब्जेक्ट्स हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई सबसेट तक। अब चलते हैं प्रॉपर सबसेट। प्रॉपर सबसेट क्या होता है, देखिए एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पर। चलिए सपोज ये वाला एग्जाम्पल लेते हैं। कितने यहाँ पर एलिमेंट हैं, 3। ठीक है, अब मैंने आपको क्या बताया, जो सेट खुद होता है इटसेल्फ वो प्रॉपर सबसेट नहीं होता है, बाकी सारे प्रॉपर सबसेट होते हैं। तो ये जो हमारा सेट है, जो खुद में अपने आप में सेट है, ये आपके सामने लिखा हुआ है, ये प्रॉपर सबसेट नहीं होता है। बाकी सारे के सारे सेट जितने भी ये हैं, ये सब क्या हैं, प्रॉपर सबसेट है। तो अब हमें एक चीज़ समझ में आ गई कि जितने भी हमारे सबसेट बनेंगे उसमें से अगर हम एक सेट हटा दें, सिर्फ एक सेट हटा दें, तो हमें क्या मिल जाएगा, प्रॉपर सबसेट। बात क्लियर समझ में आ गई? जितने भी हमारे सबसेट बनेंगे उसमें से अगर हम सिर्फ एक सेट हटा दें तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा प्रॉपर सबसेट। तो अब बात कर लेते हैं प्रॉपर सबसेट की। तो प्रॉपर सबसेट का अगर हम फॉर्मूला की बात करें तो क्या होगा, जितने भी सबसेट हमारे बनेंगे, कितने बनते हैं, हर सेट में जो सबसेट बनते हैं वो बनते हैं 2 की पावर n। इसमें से अगर हम एक हटा दें जो अपना खुद का सेट है तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा प्रॉपर सबसेट। बात समझ में आ गई आपको? अब देखिए एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, लास्ट वाले एग्जाम्पल में हम लेके चलते हैं आपको। यहाँ पर क्या लिखा हुआ था, A is equal to 1 2 3। Total number of subset यहाँ पर हमारे कितने बने थे, सबसेट बराबर कितने बने थे हमारे, 8। ठीक है, प्रॉपर सबसेट की अगर हम बात करें, सबसेट कितने बने थे, 8। आप पीछे की स्लाइड में यहाँ पर देख लीजिए, ये हमने यहाँ पर अलग अलग सबसेट बनाए हुए हैं, कितने आप इनको काउंट करेंगे तो पूरे ये आएंगे 8। ठीक है, टोटल 8 हैं, तो 8 हमारे यहाँ पर सबसेट है। प्रॉपर सबसेट कितने होंगे, जितने सबसेट हैं उसमें से एक माइनस कर दें, तो इसमें से अगर हम एक माइनस कर देंगे तो हमारे कितने यहाँ पर प्रॉपर सबसेट बन रहे हैं, 7। अब जो एक बचा वो क्या है, वही है हमारा इम्प्रॉपर सबसेट।
वही है हमारा इम्प्रॉपर सबसेट। तो एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इम्प्रॉपर सबसेट जो है ये हमेशा 1 होता है, always 1। Improper subset always 1 होता है। मैंने आपको बता दिया है क्यों होता है, एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। अगर किसी सेट में मान लीजिए यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझाया, 3 यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, या हम बोल सकते हैं कार्डिनल नंबर इसका 3 है, तो इससे बनने वाले सबसेट कितने बनेंगे, हमने निकाले यहाँ पर 8 बनेंगे, ठीक है। प्रॉपर सबसेट क्या होगा, जो अपना खुद का एक सेट, जो ये सबसेट होगा, जो इस सेट से बनने वाला जो खुद का सबसेट होगा, ये प्रॉपर सबसेट डिफाइन नहीं किया गया। इसको अगर हम हटा देंगे तो टोटल प्रॉपर सबसेट कितने बन जाएंगे, 7 बन जाएंगे। अरे भाई जितने भी सबसेट हैं उसमें से एक माइनस कर देंगे तो क्या बन जाएगा, प्रॉपर सबसेट। अब प्रॉपर सबसेट टोटल पूरे सबसेट थे हमारे 8, जिसमें से 7 तो हमें पता चल गया कि प्रॉपर सबसेट में बचा क्या, बचा 1, वही है हमारा इम्प्रॉपर सबसेट। तो ध्यान रखिएगा जो सेट होता है उसका खुद जो आपका सबसेट बनता है, सेट इटसेल्फ, वही होता है हमारा इम्प्रॉपर सबसेट। क्लियर समझ में आ गया इम्प्रॉपर सबसेट क्या होता है। अब देखिए आप लोग कंफ्यूज किस में होते हैं, आप लोग होते हैं सिंबल्स में। अब आगे हम डिस्कस करेंगे सुपर सेट क्या होता है, उससे पहले हम आपको थोड़ा सा सिंबल्स के बारे में समझा देते हैं। आपने ग्रेटर देन इनइक्वालिटी पढ़ा होगा, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन और equal to, less than, less than equal to, तो बस वही चीज़ है यहाँ पर, less than, less than equal to आपने पढ़ा है, इसका मतलब क्या है, छोटा या बराबर। तो अगर हम ऐसे कर दें इसको, तो ये किसका सिंबल है भैया, ये सिंबल है सबसेट का। ये किसका सिंबल है, सबसेट का। और ये क्या है, ये है हमारा प्रॉपर सबसेट। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली चीज़ है, ये देखिएगा यहाँ पर जो सिंबल है इसके नीचे एक अंडरलाइन बना हुआ है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है यहाँ पर कि सेट जो है बराबर भी हो सकते हैं। सपोज दो सेट हैं अगर हमारे, एक सेट ए है दूसरा सेट बी है, तो यहाँ पर सेट ए जो है बी का सबसेट तो हो गई होगा, लेकिन सेट बराबर भी हो सकते हैं। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल लें, सपोज एक सेट आपको दिया गया है A is equal to 1 2 3। अगर हम बात करें दूसरे सेट की, सेट बी अगर हमें दिया गया है 1 2 3, ठीक, ये सेट बी दिया गया। या इसको हम दूसरे तरीके से लिखना चाहें तो लिख सकते हैं x is such that x belongs to natural number, और हम ये बोल सकते हैं x is greater than equal to 1 और लेस देन इक्वल टू 3। इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं सेट बिल्डर फॉर्म में या प्रॉपर्टी फॉर्म में। तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब यही होगा, कैसे लिखा है ये आप लास्ट वीडियो में देख लीजिएगा। तो इसका मतलब सेट ए हमें एक एग्जाम्पल में दिया गया, एक सेट बी दिया गया। अब आप देखिए सेट ए सेट बी का सबसेट तो है ही है, लेकिन दोनों सेट बराबर भी हैं। तो यहाँ पर ये जो अंडरलाइन है इसका मतलब ये है कि दोनों सेट बराबर भी हो सकते हैं। प्रॉपर सबसेट का मतलब आपको समझ में आ गया। अभी आगे हम और डिटेल में आपको समझाएंगे। अब देखिए ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल टू, अब ये किसका सिंबल है भाई, और ये किसका सिंबल है? ये सिंबल है आपका सुपर सेट का, सुपर सेट। और ये क्या है? Proper super set. ये हमारा प्रॉपर सुपर सेट। यार सिंबल से ही आप समझ सकते हो, देखो लेस देन का है तो आप देख सकते हो ये सिंबल कैसा बना है, सबसेट है, मतलब कि छोटा सेट है, सुपर सेट है। ग्रेटर देन से मैंने इसको कंपेयर किया है, मतलब क्या है, सुपर सेट है, मतलब कि बड़ा सेट है। तो I hope आपको ये सिंबल्स का जो कंफ्यूजन होगा आप ये दूर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा सिंबल्स को हमें कैसे याद करना है। आगे चलते हैं, थोड़ा और डिटेल में पढ़ लेते हैं। चलिए क्या पढ़ रहे थे हम लोग? सुपर सेट पढ़ते हैं। चलिए सबसेट हो गया था, प्रॉपर सबसेट हो गया है, इम्प्रॉपर सबसेट हो गया। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ पे बताया नहीं आपको, जो प्रॉपर सबसेट होता है ये इसका दूसरा नाम भी होता है स्ट्रिक्ट सबसेट, ठीक है, याद रखिएगा। अब हमें क्या पढ़ना है? सुपर सेट पढ़ना है, प्रॉपर सुपर सेट पढ़ना है, डिसजॉइंट सेट पढ़ना है और पावर सेट पढ़ना है। तो चलिए बात करते हैं सुपर सेट के बारे में। तो आखिर सुपर सेट क्या होता है? सपोज एक सेट दिया हुआ है A is equal to 1, 2, ठीक है। दूसरा सेट हमें दिया गया है B is equal to 1, 2, 3, ठीक। अब आप देखिए यहाँ पर जो B है, सेट B क्या है? सेट B जो है ये है सुपर सेट है, super set of set A। क्यों है? क्योंकि सेट A के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं वो सेट B के अंदर मौजूद हैं। सेट A के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सेट B में सारे के सारे एलिमेंट्स हैं। इसका मतलब हमें ये समझ में आ गया कि जो सेट B है वो बड़ा सेट है, तो उसे हम बोलेंगे set B is the super set of set A। ठीक, कैसे लिखा जाएगा? Super set. अब देखिए आप फिर कंफ्यूज हो जाएंगे, आप कहेंगे यहाँ पर नीचे आपने अंडरलाइन नहीं किया आपने और सुपर सेट आप बोल रहे हैं इसको। अंडरलाइन हम कब करेंगे? जब सेट बराबर होंगे। सेट बराबर कब होते हैं? मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था इक्वल सेट्स क्या होते हैं। जब नंबर ऑफ एलिमेंट्स दोनों सेट के बराबर होंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे कि दोनों सेट बराबर हैं। और अगर कार्डिनल नंबर दोनों सेट के बराबर हैं तो उसे हम बोलेंगे कि वो दोनों इक्विवेलेंट सेट हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या दोनों सेट बराबर हैं क्या? एक में दो एलिमेंट हैं, दूसरे में ए में देखिए दो ही एलिमेंट हैं और बी में आप देखिए तीन एलिमेंट। तो क्या यहाँ पर दोनों सेट बराबर हैं क्या? नहीं है। इसलिए मैंने यहाँ पर अंडरलाइन का सिंबल, अंडरलाइन का साइन मैंने यहाँ पे नहीं यूज़ किया। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कह सकते हैं कि बी जो है वो सुपर सेट है सेट ए का। अब देखिए थोड़ा सा इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं, अगर बी जो है इसका मतलब क्या है, बी जो है सुपर सेट है ए का, तो इसको हम ये भी तो बोल सकते हैं भाई कि जो ए है वो सबसेट है बी का। कुछ नहीं किया, सिंपल उल्टा कर दिया, रिवर्स है। अगर सपोज मानिए ऐसे समझिए, ग्रेटर देन और इक्वल टू से आप समझिए, अगर इसमें आप कंफ्यूज हो रहे हैं। बी ए से बड़ा है, इसका मतलब क्या है? अरे भाई इसका यही तो मतलब है कि ए बी से छोटा है। तो वही चीज़ तो मैंने यहाँ पे लिखी है। बी अगर ए का सेट बी अगर सेट ए का सुपर सेट है, इसका मतलब क्या है, जो सेट ए होगा वो हमारा सेट बी का सबसेट होगा। ठीक, यहाँ तक बात आपको एकदम क्लियर समझ में आ गई। अब समझते हैं प्रॉपर सुपरसेट आखिर क्या होता है। चलिए यहाँ पर लेके चलते हैं आपको, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझिएगा। हर एक सेट का सिंबल है, null set, subset, proper subset, superset और प्रॉपर सुपरसेट, ये इनके सिंबल्स हैं। अब दोनों में आप जरा यहाँ पर ध्यान से फ़र्क समझिए, प्रॉपर सबसेट और प्रॉपर सुपरसेट। देखिए सबसेट हमने आपको बता दिया क्या होता है, 2 की पावर n, ठीक है। प्रॉपर सबसेट कैसे निकाला जाता है? प्रॉपर सबसेट होता है 2 की पावर n - 1। आपके सामने एग्जाम्पल ले लेते हैं। The number of power proper super subsets of set A is equal to, अगर मान लीजिए इसमें 3 एलिमेंट हैं 1 2 3, तो मैंने आपको बताया था 2 की पावर 3, 2 की पावर n, 2 की पावर 3 कितना होगा, 8 - 1 7, तो इसका मतलब इसमें प्रॉपर सबसेट है 7। अगला देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है, 2 एलिमेंट है तो 2 की पावर 2 4 - 1, ये कितने हो गए हमारे 3, ये क्या हो गए, ये हो गए proper subset. Number of proper subset of empty set, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एम्प्टी सेट में कितने प्रॉपर सबसेट होते हैं, मैंने आपको खुद बताया था कि एम्प्टी सेट में कितने होते हैं, 0। अभी यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, आप बोलेंगे कि आपने तो सर बोला था कि नल सेट या एम्प्टी सेट जो होता है वो प्रॉपर सबसेट होता है, लेकिन यहाँ पर 0 कैसे आ रहा है। अभी ये भी हम आपको आगे डिटेल में समझाते हैं, तब तक समझते हैं प्रॉपर सबसेट और प्रॉपर सुपरसेट के बारे में, ठीक है। देखिए यह हम आपको चलिए अच्छा बता ही देते हैं, मैंने आपको क्या बोला था, इसको हम आपको थोड़ा सा डिटेल में समझा देते हैं। Number of proper subset of empty set 0। अगर कोई नल सेट है, नल सेट है, इसको हम क्या बोलेंगे कि ये प्रॉपर सबसेट डिफाइन किया गया है, ठीक है भाई, कोई बात नहीं। एक एग्जाम्पल लेते हैं, suppose A is equal to 1, 2, इसके हम सबसेट बनाते हैं तो क्या बनेंगे, एक तो इन नल बनेगा, एम्प्टी सेट, 1 बनेगा, 2 बनेगा और 1, 2 बनेगा, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको यहाँ पर क्या बोला था, जो नल सेट है ये क्या बोला जाता है, प्रॉपर सबसेट बोला जाता है। तो ये भी एक प्रॉपर सबसेट होगा, ये भी एक प्रॉपर सबसेट होगा, ये भी एक प्रॉपर सबसेट होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पर प्रॉपर सबसेट हमारे 3 है और जो सेट खुद होता है ये प्रॉपर सबसेट नहीं होता। अब अगर मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिया गया है A is equal to empty set, अब आपसे पूछेगा क्या ये प्रॉपर सबसेट है? नहीं है। क्यों नहीं है? Because जो सेट खुद से अपना जो सबसेट बनता है, जो सेट खुद होता है, set itself, that is not a proper subset. तो अगर हम यहाँ पर आपसे पूछें क्या ये एम्प्टी सेट प्रॉपर सबसेट है? नहीं है। लेकिन अगर ध्यान रखिएगा, इसको आपको हम याद करने का तरीका ऐसे बता देते हैं कि आप कंफ्यूज मत होइए। अगर सिंपल आपको एक सेट दिया गया है और बोला गया है कि ये एक एम्प्टी सेट है, ठीक है, सेट क्या बोला गया हमसे कि ये सेट एम्प्टी सेट है, तो क्या इसमें प्रॉपर सबसेट होगा? ये नहीं होगा। अगर इसमें एक या एक से ज़्यादा एलिमेंट होंगे तब हम बोल सकते हैं इसको प्रॉपर सबसेट, ठीक है। अब यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा। नल सेट को हम प्रॉपर सबसेट कब डिफाइन करते हैं? जब किसी सेट में एक या एक से ज़्यादा एलिमेंट होते हैं तो उससे बनने वाला जो सबसेट होता है, उसमें जो नल सेट होता है उसे हम प्रॉपर सबसेट डिफाइन करते हैं, प्रॉपर सबसेट डिफाइन करते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा, फिर से आपको हम बता देते हैं। देखिए suppose A is equal to दिया गया है, दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं A, B। एक तो हमारा बनेगा नल सेट, दूसरा हमारा सिंगलटन सेट अपने खुद के एलिमेंट से, और जो लास्ट में बनेगा जो ये खुद का सेट होगा ये, ठीक है। ये क्या है? Subset of set A. अब देखिए ये जो हमारा नल सेट है इसे हमने क्या बोला है? इसे हमने बोला है प्रॉपर सबसेट। इसको हमने क्या बोला है? इसको हमने बोला है प्रॉपर सबसेट। लेकिन अगर आपको एग्जाम्पल में दे दिया जाता है suppose set A is equal to null set, empty set, अब आपसे पूछेगा बताइए इसमें प्रॉपर सबसेट कितने हैं, तो आप कहेंगे सर ने तो बताया है कि नल सेट एक प्रॉपर सबसेट होता है। नहीं भाई, नल सेट अगर खुद सेट में दिया गया है तो वो प्रॉपर सबसेट नहीं होता है। अगर नल सेट किसी सबसेट के अंदर पाया जाता है या सबसेट का पार्ट है तब उसे हम बोलेंगे प्रॉपर सबसेट, अदरवाइज उसे हम नहीं बोलेंगे प्रॉपर सबसेट। तो यहाँ पर जो प्रॉपर सबसेट है वो कितने हैं? 0। बात क्लियर समझ में आ गई आपको? I hope आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं प्रॉपर सबसेट और प्रॉपर सुपरसेट में दोनों में डिफरेंस क्या है। देखिए सेम चीज़ है, कुछ भी नहीं है। A proper subset of a set A is a subset of A that is not equal to B। मैंने आपको बताया था ना, सिंबल इसका क्या होता है प्रॉपर सबसेट का, ये सिंबल होता है। नीचे इक्वल टू का साइन लगा है क्या? यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इक्वल टू का साइन लगा है, इसका मतलब ये इक्वल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। लेकिन यहाँ पर इक्वल टू का साइन लगा है, नहीं लगा, इसका मतलब ये इक्वल नहीं है। एग्जाम्पल देखिए, set A is equal to 1 3 5, set B is equal to 1, 5। इसको बोल रहा है कि it is a proper subset of A। Set B जो है वो प्रॉपर सबसेट है। क्यों? इसलिए क्योंकि जो सेट B है बना किससे है? सेट A से ही बना है, सेट A से ही तो बना है, लेकिन नंबर ऑफ एलिमेंट्स इक्वल नहीं है।
अब यहाँ पर देखिए एक इन्होंने तीसरा एग्जाम्पल दे दिया, set C is equal to 1 3, 5। ये कह रहा है ये सबसेट है ए का, बिल्कुल भाई हो सकता है, ऑब्वियस हो सकता है, लेकिन प्रॉपर सबसेट नहीं है। क्यों? क्योंकि सेट सी और सेट ए बराबर हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स दोनों में बराबर हैं, कार्डिनल नंबर दोनों के बराबर हैं, इसलिए प्रॉपर सबसेट नहीं है। अगर कार्डिनल नंबर दोनों के बराबर नहीं होंगे तब हम बोलेंगे उसे प्रॉपर सबसेट, और अगर बराबर हो गए तो उसे हम नहीं बोल सकते हैं प्रॉपर सबसेट। I hope आपको समझ में आ गया होगा। सेम ऐसा ही है प्रॉपर सुपरसेट का concept. The set B is the proper superset of set A, then all the elements of set A are in B, but set B must contain at least one element which is not present in set A. देखिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं, डेफिनेशन से अगर आपको नहीं समझ में आया तो एग्जाम्पल से समझते हैं। एक ये दिया हुआ है set A is equal to ABCD, दूसरा दिया है set A is equal to A comma B comma C। हमको पता है कि सेट ए जो है वो कह रहा है कि प्रॉपर सुपरसेट है सेट बी का। हम इसको ये भी तो बोल सकते हैं <coughs> सॉरी, हम इसको ये भी तो बोल सकते हैं कि सुपरसेट है, बिल्कुल सुपरसेट है। क्यों? क्योंकि भाई बी से बड़ा है। मतलब क्या है? मतलब ये है कि बी के जितने भी एलिमेंट्स हैं, सेट बी के जितने भी एलिमेंट हैं ये सेट ए में हैं। तो हमें ये समझ में आ गया ऑब्वियस कि सेट बी से बड़ा, इसका मतलब ये सुपरसेट है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा प्रॉपर सुपरसेट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट्स आप देखिए दोनों में बराबर नहीं है। यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट 3 है और यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट 4 है। समझ में आ गया? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है A is the proper superset of B as A is not equal to B. All the elements of set B are in A, but set A must contain at least one element which is not present in B. तो ऐसा एलिमेंट कौन सा है? D, जो कि सेट B में नहीं है। इसलिए हम इसे क्या बोलेंगे? इसे बोलेंगे प्रॉपर सुपरसेट है। और मैंने आपको बता दिया, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि कंफ्यूज हो रहे हैं तो सीधी सी चीज़ समझ जाइए, प्रॉपर सबसेट या प्रॉपर सुपरसेट में नीचे अंडरलाइन नहीं होती है। इसका मतलब अंडरलाइन का मतलब नहीं है कि मतलब ये इक्वल नहीं है। तो जब इक्वल नहीं होंगे अगर आपके सेट, तो आप सिंपल है, सीधा सा फंडा है, आप समझ जाएंगे कि ये प्रॉपर सबसेट या प्रॉपर सुपरसेट है। I hope आपको यहाँ तक काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब हमारे पास क्या बचता है, अभी हम लोग और क्या पढ़ रहे थे? अब बचता है हमारे पास डिसजॉइंट सेट और पावर सेट। चलिए थोड़ा सा इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। डिसजॉइंट सेट क्या होता है? डिसजॉइंट सेट बहुत आसान है, बहुत सिंपल है। Set A is equal to 1 2 3, set B is equal to 6 7 8। ये क्या है? ये डिसजॉइंट सेट है। क्यों? क्योंकि जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं सेट ए में और नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं सेट बी में, दोनों डिफरेंट हैं, दोनों अलग अलग हैं। Number of elements in set A, या हम बोल सकते हैं कि एलिमेंट्स जितने भी हैं सेट ए के अंदर वो सेट बी से एकदम डिफरेंट है। इसका मतलब ये है कि ये क्या है, ये डिसजॉइंट सेट्स हैं। अगर हम वेन डायग्राम से बात करें, सिंपल इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका कैसा है, तो भैया एक ये सेट अलग है, दूसरा ये सेट अलग है, ये सेट ए है, ये सेट बी है, ये हमारा यूनिवर्सल सेट हो गया। सेट ए के अंदर कौन कौन से एलिमेंट है, 1 2 3, और ये क्या है 6 7 8। दोनों सेट अपने में अलग है क्योंकि दोनों के एलिमेंट्स अलग हैं, दोनों के मेंबर्स अलग हैं, दोनों के ऑब्जेक्ट्स अलग हैं। इसका मतलब ये क्या है, ये है हमारा डिसजॉइंट सेट्स। ठीक है, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं आगे जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पावर सेट। इसमें मत कंफ्यूज होइएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है पावर सेट। पावर सेट को समझते हैं, आखिर पावर सेट क्या होता है। सबसे पहले तो ये समझिए पावर सेट को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। पावर सेट को कैसे लिखा जाता है, ऐसे लिखा जाता है। पावर सेट का मतलब क्या है, सपोज एक सेट आपको दिया है A is equal to 1, 3, ठीक। हम क्या करेंगे, पावर सेट कैसे निकालते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे इसका सबसेट। तो सबसेट क्या हो जाएंगे, Subset of set A. Subset क्या हो जाएंगे, कितने बनेंगे, दो एलिमेंट हैं तो सीधी सी बात है चार बनेंगे। तो भैया एक तो बन जाएगा हमारा नल, उसके बाद जो भी हमारे मेंबर्स हैं ये खुद का अपना सेट बनाते हैं, और उसके बाद जो हमारा सेट है ये खुद अपने आप में एक सबसेट है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जो सेट ए के जितने भी सबसेट बने इनके ऊपर एक और हम करली ब्रैकेट का यूज़ कर लेंगे कुछ इस तरह से। ये हो गया हमारा पावर सेट। कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, PA। अगर हमसे बोला जाएगा पावर सेट को रिप्रेजेंट कैसे किया जाएगा तो ये है तरीका। मतलब कि सपोज कोई सेट दिया है, सेट के उस सेट से बनने वाले जो सबसेट हैं ये पावर सेट के एलिमेंट हो जाते हैं। बात समझ में आ गई। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है भैया कि अगर कोई सेट है उसमें सबसेट कितने बनेंगे, 2 की पावर n। कितने बनेंगे, 2 की पावर n, ये बनेंगे सबसेट। तो यही तो पावर सेट है, और क्या है। अब देखिए ये है क्या, 2 की पावर n, ये 2 की पावर n है क्या, आप ये समझिए। ये ब्रैकेट है, मॉड का साइन नहीं, कंफ्यूज मत होइएगा, अभी हम आपको बताते हैं। ये है क्या 2 की पावर n, ये है भैया number of elements, number of elements 2 की पावर 2 यानी कि 4 एलिमेंट्स हैं। ये आपको समझ में आ गया इस पावर सेट के अंदर कितने एलिमेंट हैं, 4 एलिमेंट्स। अब अगर पूछा जाए तो इसको हम कैसे लिखते हैं, इसको हम लिखते हैं कुछ इस तरह से, पावर सेट के बाहर मॉडुलर का साइन लगा देते हैं, ये हो जाता है हमारा नंबर ऑफ एलिमेंट्स। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गई। पावर सेट के बाहर अगर हम मॉडुलर का साइन लगा दें तो इसका मतलब वो हमसे पूछ रहा है कि इस पावर सेट में कितने एलिमेंट्स हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताइए। लेकिन अगर वो बोलता है पावर सेट को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, लिखेंगे कैसे, तो ये है P bracket में A और ये उसके सारे हमने सेट लिख दिए, किस तरह से हमारे एलिमेंट्स हैं, इस सेट के अंदर कितने कितने एलिमेंट्स आएंगे और किस तरह से लिखा जाएगा। ठीक है, यहाँ तक आपको बात क्लियर समझ में आ गई। और इसको एक कहीं कहीं ऐसे भी रिप्रेजेंट कर दिया जाता है, N of power set A। ये क्या है, ये भी यही चीज़ है, number of elements, number of elements 2 की पावर n। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, पावर सेट क्या होता है और डिसजॉइंट सेट क्या होते हैं, इक्वल सेट क्या होते हैं, इक्विवेलेंट सेट क्या होते हैं। I hope आपको अब सारी चीज़ें सेट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी, I hope आपको सारी की सारी क्लियर हो गई होंगी। अब इसके आगे हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, थोड़ा सा यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, देख लीजिए। The number of subset of A, अगर कोई सेट है तो उसके अंदर सबसेट कितने होंगे, 2 की power n। The number of elements of the power set A, कोई सेट दिया है उसका पावर सेट होगा तो उसके अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, ये भी 2 की पावर n। तो जितने सबसेट होंगे उतने ही उसके एलिमेंट होंगे। नंबर ऑफ प्रॉपर सबसेट 2 की पावर n minus 1, मैंने आपको बताया। इम्प्रॉपर सबसेट मैंने क्या बताया था आपको, इम्प्रॉपर सबसेट ऑलवेज 1 होता है। ठीक है, the number of improper subset of set with n elements is always 1। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, थोड़ा सा इसको समझते हैं क्या है। The empty set is a proper subset of every set except for the empty set, जो कि मैंने आपको पीछे वाली स्लाइड में अभी बताया था कि अगर जो एम्प्टी सेट है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है, तो पूछेगा क्या ये प्रॉपर आपका सबसेट है, तो ये प्रॉपर सबसेट नहीं है, यहाँ पर हम बोलेंगे प्रॉपर सबसेट 0 है। लेकिन अगर वो एम्प्टी सेट जो है किसी भी सेट का सबसेट बन रहा है तो वो प्रॉपर सबसेट है। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। अब यहाँ पर लिखा हुआ है set itself is not defined as proper subset. मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, अगर सपोज एक सेट दिया हुआ है हमें 1, 2, इससे बनने वाले जितने भी सबसेट होते हैं उसमें एक सबसेट हमारा 1, 2 भी बनता है। एक तो नल बनेगा, उसके अलावा एक सबसेट खुद का बनेगा और वो एलिमेंट से बनेगा। तो जो सबसेट, जो सेट खुद होता है, ये प्रॉपर सबसेट डिफाइन नहीं किया गया, ये प्रॉपर सबसेट नहीं होता है। और एक और चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, null set has only one subset of set itself, ये इंपॉर्टेंट है।
ऐसा कौन सा सेट है जिसका सिर्फ एक सबसेट होता है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वो है हमारा नल सेट, या बोल सकते हैं एम्प्टी सेट। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा कौन सा सेट है अगर आपसे पूछ लिया जाता है जिसका सिर्फ एक सबसेट है, तो आप बता सकते हैं ऐसा सिर्फ नल सेट होता है या एम्प्टी सेट होता है, या जिसे हम बोल सकते हैं वॉइड सेट। यहाँ तक I hope आपको एक एक चीज़ क्लियर समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी नहीं समझ में आई है, वीडियो को पॉज करिए, जो कुछ भी बता दिया है उसको थोड़ा सा बस हार्डली 5 से 10 मिनट के अंदर रिवाइज करिए। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं अपना next topic which is operations on set. This is the most important, क्योंकि जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं वो यहीं से आते हैं। तो ऑपरेशंस ऑन सेट में हम पढ़ेंगे क्या क्या पढ़ेंगे। 5 तरह के ऑपरेशंस होते हैं, कौन कौन से होते हैं। पहला होता है कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट, दूसरा होता है एडिशन, या जिसे हम बोल सकते हैं union of two sets, intersection of two sets. Intersection या यूनियन या एडिशन आप एक सेट का थोड़ी कर सकते हो, दो ही सेट का करेंगे ना। Difference of two sets, symmetric difference of two sets. तो आज हम यहाँ पर जो पहला है हमारा कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट, इसको डिस्कस करते हैं, बाकी नेक्स्ट क्लास में करेंगे और उसी टाइम पर फिर हम आपको उसके जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं कुछ एमसीक्यूज़ करवाएंगे और बाकी हम आपको प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ देंगे, वो प्रैक्टिस आपको ज़रूर करने हैं। और आप ये मत सोचिएगा मैं आपको 4-5 क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दूंगा, एटलीस्ट 40 से 50 क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा, उनको ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। और जो भी आपको पीडीएफ वगैरह सब दिए जाते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, गूगल ड्राइव पे सारे पीडीएफ अपलोड किए जाते हैं, आपको लिंक वहां से मिल जाएगा। आप चाहिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे जैसे टाइम मिलेगा भाई लोगों, मैं अपना पढ़ाता जाऊँगा और आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन जो भी पीडीएफ वगैरह है वो सब गूगल ड्राइव पर अपलोड करता जाऊँगा, आप रेगुलर चेक करते रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना पहला operation, that is complement of a set. देखिए सबसे पहले तो समझिए कॉम्प्लीमेंट इसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, या हम बोल सकते हैं इसको कैसे सिंबल, इसका सिंबल क्या होता है, लिखा क्या जाता है, कैसे लिखते हैं। इसको ऐसे भी लिखा जाता है, इसको ऐसे भी लिखा जाता है, और इसको हम कहीं कहीं ये भी बोलते हैं not a, और इसको कहीं कहीं ऐसे भी रिप्रेजेंट किया जाता है ए के ऊपर बार, और इसको कहीं कहीं ऐसे भी रिप्रेजेंट किया जाता है। ये सारे के सारे सिंबल हैं कॉम्प्लीमेंट के। तो देखो क्वेश्चन में कुछ भी पूछ लेगा तो आप कंफ्यूज मत होना, इसीलिए मैं बोलता हूँ इस चैप्टर में सिंबल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सिंबल्स का जानना बहुत ज़रूरी है। अगर उसने कुछ ऐसा सिंबल दे दिया आप समझ ही नहीं पाओगे ये है क्या, तो इसलिए सिंबल्स का जानना आपको बहुत ज़रूरी। अब देखिए समझते हैं, एग्जाम्पल से समझेंगे, बहुत सिंपल है, हम लोगों को बेसिक है यार, हम लोगों ने सब पढ़ा हुआ है 11th 12th में, जब क्वेश्चंस करेंगे तब मजा आएगा। अभी समझते हैं कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट क्या होता है। सपोज आपको एक सेट दिया हुआ है, सपोज एक यूनिवर्सल सेट दिया हुआ है 1 2 3 4 5 6, कुछ भी ले लो आप, 1 2 3 4 5 6, ठीक है। एक हमें दिया हुआ है सेट ए दिया हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन में 1 2 4। हमसे पूछ रहा है बताओ भैया इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, ठीक है, ए कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, ए कॉम्प्लीमेंट क्या होगा। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि जो भी ए में नहीं है, जो भी एलिमेंट्स सेट ए में नहीं है वो क्या होंगे हमारे, वो होंगे ए कॉम्प्लीमेंट्स। यूनिवर्सल सेट आप देखिए ये दिया गया है, उसके नीचे सेट ए आपको दिया गया है। हमें क्या बताना, हमें बताना है ए कॉम्प्लीमेंट, मतलब कि वो सारे एलिमेंट्स जो सेट ए में नहीं है। तो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो सेट ए में नहीं है? 3 नहीं है, 5 नहीं है और 6 नहीं है। बात समझ में आ गई, सिंपल है। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब कि वो सारे एलिमेंट्स जो सेट ए में नहीं है, सेट ए में मौजूद नहीं है, उन्हें हम क्या बोलेंगे, उन्हें हम बोलेंगे ए कॉम्प्लीमेंट। अभी और इसको डिटेल में समझेंगे, थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मैं यहाँ पर लिखवा देता हूँ। अगर सपोज कोई सेट है, जैसे हमने पीछे एग्जाम्पल में किया था, ए कॉम्प्लीमेंट हमने क्या निकाला था यहाँ पर देखिए 3 5 6, ठीक है, 3 5, 6। अगर हम आपसे पूछते हैं इसी का ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, तो भाई सीधी सी बात है, जो एलिमेंट्स ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है, जो एलिमेंट्स ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है वो कौन कौन से हैं, देख लीजिए यहाँ पर ए कॉम्प्लीमेंट में जो एलिमेंट्स नहीं है कौन कौन से नहीं है भैया, 1 नहीं है, 2 नहीं है, 4 नहीं है, ठीक है, यही तो हुआ ना। ए कॉम्प्लीमेंट पहले हमने निकाला, क्या आया 3 5 6। इसके बाद हमने पूछा इसका दोबारा से हम कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो क्या होगा, तो इसका मतलब क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट के में जो भी एलिमेंट्स ए कॉम्प्लीमेंट में नहीं है वो हमारा उसका कॉम्प्लीमेंट होगा। तो कौन कौन से नहीं है, 1 2 4, और ये है क्या, ये खुद सेट ए है। इसका मतलब हमें एक चीज़ यहाँ पर समझ में आ गई, क्या समझ में आ गई, अगर किसी भी सेट का हम दो बार कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वो सेट खुद हो जाता है, ठीक है। अगर किसी सेट का हम दो बार कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वो सेट खुद वही सेट होता है, ध्यान रखिएगा। इसको ऐसे लिख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, आपको हम यहाँ पर लिख देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। बात समझ में आ गई, अगर किसी सेट का हम दो बार कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो भाई वही सेट आ जाएगा। तो चलिए ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा हमारा, सेट ए। आगे समझते हैं, अगर कोई नल हमारा सेट है उसका हम कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो क्या निकलेगा, वो निकलेगा यूनिवर्सल सेट। अभी ये भी हम आपको समझा रहे हैं कैसे। अगर कोई हमारा यूनिवर्सल सेट है उसका हम कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो क्या निकलेगा, वो निकलेगा हमारा नल सेट। इसको भाई ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर नल सेट का कॉम्प्लीमेंट करोगे तो मिलेगा यूनिवर्सल सेट, अगर यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट करोगे तो क्या मिलेगा, नल सेट। एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज मान लीजिए एक ये दिया हुआ है यूनिवर्सल सेट दिया गया है ए बी सी, ठीक है। इसके अलावा एक सेट दिया हुआ है ए कॉमा बी, दूसरा सेट हम मान लेते हैं बी दिया हुआ है सिर्फ सी, एक ये दिया हुआ है, ठीक है। तीसरा हम मान लेते हैं सपोज एक सी एलिमेंट दिया हुआ है जो कि नल एलिमेंट है, ठीक। अब आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे पूछेगा सी कॉम्प्लीमेंट बताइए क्या होगा। सी कॉम्प्लीमेंट मतलब कि जो नल सेट है इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा। मैंने आपको यहाँ पर बताया नल सेट का कॉम्प्लीमेंट मतलब, इसका कहने का मतलब क्या है, इसका कहने का मतलब ये है सी सेट में वो सारे एलिमेंट्स जो सी सेट में नहीं है वही तो उसका कॉम्प्लीमेंट होगा। तो कौन से एलिमेंट नहीं है, ए बी सी, ये एलिमेंट है क्या इसमें, नहीं है, ये आ गया कॉम्प्लीमेंट जो कि क्या है, जो कि यूनिवर्सल सेट है। बात क्लियर समझ में आ गई। तो यही मैंने यहाँ पर आपको याद कराने के लिए, बताने के लिए लिख दिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि आप इतना कैलकुलेशन ना करें, अगर एग्जाम में आए तो आप तुरंत फटाक से कर लें, अच्छा वो नल सेट का कॉम्प्लीमेंट यूनियन होता है अपना, सॉरी यूनिवर्सल सेट होता है, और यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट अपना खुद नल सेट होता है। अब देखो यही पर यार तीसरा देखो, ये सब बच्चों जैसे क्वेश्चन है यार। यूनिवर्सल का ये सेट है, इसका हमसे पूछता है कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट भाई क्या होगा, जो कि इस सेट में नहीं है, वो सारे एलिमेंट जो सेट you में नहीं है, तो ऐसे कौन से हैं भाई, सब तो हैं, कौन सा नहीं है, सिर्फ नल सेट नहीं है। तो बात समझ में आ गई। अगर यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा नल सेट। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा लिख देते हैं हम आपको। देखिए सपोज एक सेट है, अगर हम उसके कार्डिनल नंबर की बात करें तो याद रखिएगा <clears throat> कोई सेट ए है, उसके अंदर जितने भी उसके एलिमेंट्स हैं, जब हम बोल सकते हैं कार्डिनल नंबर या उसका जो कॉम्प्लीमेंट हम निकालेंगे और कॉम्प्लीमेंट का जो हमारा कार्डिनल नंबर होगा, उनको दोनों को अगर हम जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें जो यूनिवर्सल सेट है उसका कार्डिनल नंबर मिल जाएगा। बहुत सिंपल है, सोचिएगा क्या ये सही है या गलत है। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या ये सही है या गलत है, और अगर सही है तो आप खुद से कॉपी पेन पे लगा के देखिएगा कि किस तरह से इन्होंने किया है, क्या है ये वाकई में क्या ऐसा है क्या, कॉम्प्लीमेंट और जो हमारा खुद सेट है इन दोनों के जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स को जोड़ दें तो क्या, या कार्डिनल नंबर को हम जोड़ दें तो क्या होगा, यूनिवर्सल सेट का कार्डिनल नंबर आएगा। सोच के देखिएगा और बताइएगा क्या ये सही है या गलत है। इसके आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, जो भी हमारे ऑपरेशंस बचते हैं, कौन कौन सा बचता है, यूनियन बचता है या जिसे हम बोल सकते हैं एडिशन, इंटरसेक्शन बचता है और आपका डिफरेंस बचता है और बचता है सिमेट्रिक डिफरेंस। उसके बाद करेंगे क्वेश्चन, फिर आएगा मज़ा, और फिर आपको हम कुछ क्वेश्चन देंगे प्रैक्टिस के लिए। सो I hope यहाँ तक आपको एक एक चीज़ क्लियर हो गई होगी और मैं एक बार फिर से उनका thank you बोलूँगा जिन्होंने कमेंट किया था। प्रवीण जी ने, आपने गलती पकड़ी, उसके लिए बहुत बहुत thank you. आप सभी लोगों से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप सच में देखते हो, पढ़ते हो, सच में कहीं गलती मिले तो आप बताओ कि हाँ ये आपने गलत पढ़ाया है, तो मुझे भी तो पता चलेगा कि आप वाकई में पढ़ रहे हो या बस वीडियो डाउनलोड किया और हो गया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। See you then, thank you and thank you for watching.